नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल Jeevan Jine ki Kla में। कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं एलोवेरा औषधि से कैसे आप सभी लाभ प्राप्त कर सकते हैं क्विकली अलग-अलग बीमारियों में। जी हाँ, जैसे कि किसी को इन्फेक्शन है, किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो, स्किन पर हो या फिर इंटरनल हो, उसको दूर करने के लिए एलोवेरा बहुत अच्छी औषधि है। एलोवेरा में मौजूद विटामिन और मिनरल फंगल और वायरल इन्फेक्शन से बचाती है, यानी कि आपको फीवर हो, जुकाम हो, इन सभी से आपको बचाएगा। इसका सेवन करेंगे तो इसके जूस का सुबह सुबह खाली पेट सेवन कर लें अगर 30 एम एल लेकर के भी। तो इसके अलावा अगर आप इसको स्किन पर लगा देते हैं तो दाद, खाज, खुजली की अगर समस्या है, इन्फेक्शन है, तो वो दूर हो जाता है। इसके अलावा किसी को अगर ज्वाइंट पेन है तो कैसे इस्तेमाल करेंगे, आइए जान लेते हैं। एलोवेरा जेल में हल्दी मिला दीजिए और इसको गर्म कीजिए अच्छे से। इसके बाद जब ये ठंडा हो जाए तब आप दर्द वाली जगह पर इसको लगाइए। ठंडा हो जाए या फिर कुनकुना बचा रहे तो और अच्छी बात है, लगा देंगे तो बिल्कुल, अ, जलता हुआ ना हो, नहीं तो आपकी स्किन जल सकती है। बस जब स्किन को सहने लायक हो जाए उस पर लगा दीजिए। इससे गठिया का दर्द है अगर किसी को तो उससे राहत मिलेगी, और अगर मोच आ गई है पैर में और मोच की वजह से सूजन है तो वो भी उतरेगी और लाभ भी प्राप्त होगा। तो इसीलिए ज्वाइंट पेन के लिए भी ये बहुत अच्छी औषधि है। इसके अलावा क्या होता है अक्सर दोस्तों कि घर में माताएं बहनें जब कार्य करती हैं तो कई बार पानी या फिर ऑयल छिटक जाता है कढ़ाई से और इस वजह से हाथ जल जाता है, या वह किसी भी वजह से खाना बनाते वक्त किचन में अक्सर हाथ या पैर जल जाता है। तो ऐसे में क्या करना चाहिए जिससे कि दाग भी ना हो, यानी कि निशान भी ना छूटे और घाव भी जल्दी भर जाए। इसके लिए आप एक चम्मच एलोवेरा जेल लीजिए और उसमें शहद अच्छे से मिला दीजिए और जहां पर भी आपकी स्किन जली हो वहां पर इसको लगाइए। इससे घाव जल्दी भरेगा और निशान अपने आप धीरे धीरे दूर होता चला जाएगा। इसलिए भी एलोवेरा जेल बहुत अच्छी औषधि है। इसके अलावा अगर आप बालों में, अ, रूसी फील कर रहे हैं, जो कि सर्दियों में ये समस्या होती है, डैंड्रफ की समस्या, तो आप बालों में लगा करके और स्नान कर लीजिए। लगाने के आधे घंटे बाद ही स्नान कर लीजिए, सूख जाए जैसे ही तो आपके बालों से रूसी गायब हो जाएगी। रूसी को गायब करने के लिए भी ये अच्छी औषधि है। तो इस प्रकार से आप अपने फेस पर भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, पी सकते हैं, जिससे कि डाइजेशन की प्रॉब्लम खत्म होगी, फंगल इन्फेक्शन है किसी प्रकार का वो खत्म होगा। वैसे तो इसके बहुत सारे फायदे हैं और 100% बेनिफिट्स के बारे में भी हमने बताया हुआ है दूसरे एपिसोड में। इसी चैनल पर आप देख सकते हैं, एपिसोड पड़ा होगा एलोवेरा के फायदे और नुकसान, उसमें पूर्णतः हमने बताया हुआ है, लेकिन वो 15 से 20 मिनट की वीडियो होगी। ये हमने आपको क्विकली बताया कि घर में छोटी-छोटी चीज़ों में भी कैसे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसीलिए घर में गमले में इसको आप आसानी से लगा सकते हैं। लगाइए, ज़रूर रखिए घर में एलोवेरा जेल को, क्योंकि ये काफ़ी काम आने वाली औषधि है। ये आज की वीडियो रही, कैसी लगी ये वीडियो आप सभी अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिए। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। लेकिन जाते जाते आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लेकर के आएँ नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर किया करें, क्योंकि आपके एक छोटे से प्रयास से लाइक शेयर एंड कमेंट करने से बहुत से लोगों को लाभ मिल जाएगा। आपका कुछ सेकंड लगेगा लाइक शेयर एंड कमेंट करने में, लेकिन बहुत से हमारे भाई बंधु माताएं बहनें ऐसी हैं जिनको इससे लाभ प्राप्त हो सकता है। तो आपको ये अगर जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर कर दीजिए। फिलहाल आज के इस वीडियो से विदा लेते हैं, जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।